तो हेलो जी, गुड मॉर्निंग, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी प्यारे दोस्त? मैं हूं आपका फ्रेंड दीपक और स्वागत है आपका आज की एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं दो केजी का White Forest Cake. बहुत ही प्यारा डिजाइन है, आप इसको घर पर आराम से बना सकते हैं, कोई टूल्स की जरूरत नहीं है ज़्यादा आपको, नहीं नोजल का हमने इसमें कोई यूज किया है और फ्लेवर में क्या क्या हमने ऐड किया है वो आप वीडियो में देख ही लेंगे। फिर भी आपके अगर कोई डाउट्स रह जाते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो
ये है वो केक जो आज हम बनाने जा रहे हैं। देखिएगा कितना प्यारा बनकर तैयार हुआ है, क्या क्या हमने इसमें यूज किया है वो आप देख सकते हैं और आगे मैं आपको वीडियो के साथ साथ बताता भी रहूँगा। तो सबसे पहले तो मैंने 12 बाय 15 इंच की केक स्पॉन्ज की ट्रे में स्पॉन्ज रेडी कर लिया था। वनीला इनहेंस प्रीमिक्स पाउडर से 5 केजी का पैकेट आता है और इस तरह की 5 ट्रे मेरी बनकर तैयार हो जाती हैं जिनको मैं यूज में लेता हूँ केक और पेस्ट्री के। ठीक है जी। उसके बाद मैंने इसको यहाँ पे सात सात इंच की दो स्पॉन्ज की स्लाइसें कट कर ली हैं क्योंकि केक में हाइट देनी है और दो केजी का है, वेट भी देना है। तो इस तरह से दो लेयरें साइजें कट कर ली स्पंज की और जो साइड से कटिंग बची हुई है इसको भी मैंने आगे ऊपर और नीचे दोनों तरफ से छीलने के बाद दो लेयर में इसको भी कट करके साइड कर दिया क्योंकि इसको भी मेरे को केक के अंदर ही फील करना है। आप मोल्ड में बनाते हैं तो आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं क्यों कर रहा हूँ। उसके बाद दोनों मैंने लेयरें छील दी हैं। अब इसके बीच से मैंने दो लेयर दो लेयर में एक स्पंज को कट कर लेना है। पहले तो हम तीन में करते थे जब हम सिंपल बनाते थे, तो अभी हम दो दो लेयर में कट कर रहे हैं। और अंदर जो केक में क्रीम फील होने वाली है व्हाइट फॉरेस्ट में जैसा कि केक बना रहे हैं तो वाइट चॉकलेट गनाश हमने यूज करना है, उसको अच्छे से क्रीम में मिला देना है। वाइट चॉकलेट गनाश अगर आपको बनाना नहीं आता है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा रेड वेलवेट पेस्ट्री की, तो उसमें मैंने आपको दिखाया है कि कैसे वाइट चॉकलेट गनाशे बनाया जाता है। पहले मैंने उसमें स्पॉन्ज बनाना दिखाया है और उसके बाद वाइट चॉकलेट गनाशे, तो आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने पहले वाली लेयर ली स्पंज की और उस पर क्रीम ऐड की है और उसको अच्छे से फैलाने के बाद उसमें हल्का सा वाइट चोको चिप्स डाल दिया है और चॉकलेट स्लैब जो होती है उसका मैंने फ्लैक्स निकाल करके उसको चॉप करके वो भी इसके अंदर डाल रहा हूँ। मैं हर लेयर में डालूंगा चोको चिप्स और चॉकलेट फ्लैक्स। आप भी डाल सकते हो, अगर आपके पास चोको चिप्स है तो चोको चिप्स डाल दीजिएगा और नहीं है तो चॉकलेट फ्लैक्स डाल दीजिएगा। चॉकलेट वाइट कंपाउंड होता है उसकी फ्लैक्स निकाले और जैसे कि उसको फिर हल्का सा चॉप करके आप इसमें फैला के डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैं स्ट्रॉबेरी क्रश भी यूज़ कर रहा हूँ थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप चाहो तो इसकी जगह रेड चेरी चॉप करके डाल सकते हो या आप इसको स्किप कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। और जो एक्स्ट्रा क्रीम साइड से निकल रही है उसको भी मैंने इसके ऊपर ही डाल दिया और फिर से मैंने इसके ऊपर क्रीम डाली और सेम प्रोसेस रिपीट कर रहा हूँ। तो जो लास्ट की मेरी जो स्पंज की स्लाइसेस थी उसको भी मैंने इसके ऊपर लगा दिया। इस तरह से मैंने पाँच से छः लेयर में इस केक को फिल किया है। अभी देखिए केक में हमारी कितनी परफेक्ट हाइट हो चुकी है। तो आप अगर स्पंज को मोल्ड में बनाते हो तो आपके पास इस तरह से कटिंग तो नहीं निकलेंगी, फिर भी आप हाइट के लिए एक्स्ट्रा स्पंज ले सकते हैं अगर आपको इस तरह का केक बनाना है। तो अभी हम इसकी साइड से कटिंग कर देंगे उसी बेस से, जो कि साइड से स्पंज की स्लाइस और क्रीम निकल रही है, कट कर लेना है। और अभी यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, ये मधुमक्खी उड़ करके हमारे कैमरे के लेंस में बैठ गई। चाहता तो मैं इसको एडिट में निकाल सकता था, बट मैंने इसको नहीं निकाला। और उसके बाद हम यहाँ पे क्रीम जो आइसिंग करेंगे केक के ऊपर, उसके लिए मैंने डार्क रेड कलर की क्रीम बना ली है। उसमें थोड़ा सा रेड जेल कलर मिलाया और थोड़ा सा टोमेटो लिक्विड रेड कलर मिलाया। और अच्छे से इसको मिलाने के बाद उससे मैं इसकी क्रम कोटिंग कर दे रहा हूँ। क्रम कोटिंग क्या है तो आइस, आइसिंग ही हो गई थी, बट क्रीम कस्टमर को ज़्यादा पसंद है, ज़्यादा क्रीम की डिमांड की थी, तो हम इसमें फिर से क्रीम ऐड करेंगे। देखिए क्रम कोटिंग में ही हमारी परफेक्ट आइसिंग हो चुकी थी, बट फिर से हम इसमें साइड से क्रीम ऐड करेंगे, ऊपर से क्रीम ऐड करेंगे, तो थोड़ा सा केक का साइज़ और थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा।
और इस तरह से अगर आइसिंग करने में आपको दिक्कत आती हो, आपसे फिनिशिंग नहीं आती हो, तो आप सिंपल सा तरीका, आपके पास प्लास्टिक पाइपिंग होगी तो आप उसमें क्रीम ऐड कीजिएगा और आगे से उसके मुंह को कट कर लीजिएगा, या उसमें नोजल डाल सकते हैं, या उसको प्लेन भी आप उस, उससे केक को कवर कर लेना है क्रीम से अच्छे से, और फिर उसमें Pallet knife से आराम आराम से आइसिंग करनी है। तो इस तरह से ये भी एक तरीका हो सकता है आपको आइसिंग करने का केक के ऊपर। तो फाइनली हमारे केक में आइसिंग हो चुकी है। अब हम इसकी साइड की जो वॉल है इस पर फिनिशिंग लाएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे ये लोहे का स्क्रैपर है, वैसे तो इसको हार्डवेयर की शॉप पे मिल जाएगा आपको, ये पुट्टी के यूज़ में लेते हैं जो भी मिस्त्री लोग होते हैं। और अभी यहाँ पे जो मेरे पास ये एक्स्ट्रा क्रीम बची हुई थी, इसको भी मैंने ये प्लास्टिक पाइपिंग में डाली और जो केक का हमारा बेस है इसको पूरा कवर कर दिया है। तो फ्रेंड्स फाइनली केक में आइसिंग तो हमारी हो चुकी है, जो साइड से हमारे बेस के ऊपर की क्रीम है हमने उसको हटा दिया है। और अब हम यहाँ पे ये मैंने लिया हुआ है गोल्ड जेल कलर, इससे हम साइड की इसकी जो वॉल के ऊपर हम इसको डालेंगे कुछ इस तरह से। एक एक बूंद हम पहले पूरे केक के ऊपर डाल दे रहे हैं साइड से, और पूरा डालने के बाद अब फिर हमें जहाँ जहाँ पे लग रहा है कि लाइन पूरी नहीं बन रही है, फिर हम उसमें एक बार रिपीट कर देंगे। तो फ्रेंड्स अब हम यहाँ पे बना रहे हैं मैक्रोन। मैक्रोन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे जो ऑरेंज वाला फाउंडेंट है उसमें उतना ही जितना ऑरेंज फाउंडेंट लिया उतना ही वाइट फाउंडेंट को मिक्स किया और अच्छे से उसको बेल दिया है। और इस तरह के आठ पीसेस कट कर लिए हैं। मेरे पास यहाँ पे एक बड़ा सारा नोजल था जिससे मैं फ्लावर बनाता हूँ।
और आठ वो कट करे और चार में ये वाइट फाउंटेन के स्लाइसेस कट कर ले रहा हूँ, उसी साइज़ का जिससे मैंने ये ऑरेंज कलर के फाउंटेन कट किए थे। और ऑरेंज कलर का जो फाउंटेन है उसके एक साइड मैंने हल्का सा पानी से पॉलिश कर लिया है, जिससे कि ये व्हाइट वाला फाउंटेन चिपक गया। अब व्हाइट वाले फाउंटेन के ऊपर भी पॉलिश कर ले रहा हूँ, जिससे कि अब ये जो हमारा ऑरेंज वाला फाउंटेन है ये चिपक जाएगा। तो देख लीजिए बनकर हमारे तैयार हो चुके हैं नकली वाले मैक्रोन, जिससे हम केक डेकोरेट करेंगे। तो इस तरह से हमने एक टूथपिक ली बड़ी लंबी सारी, और दो तो हमने उसमें लगा दिए और बाकी के दो वैसे छोड़ दिए। केक जो हमने आइसिंग करके रखा था फ्रिज में उसको हम निकाल के ले आए हैं, और, और जो नीचे का वेस है इसको हम थोड़ा सा डार्क रेड कर दे रहे हैं, जिसके लिए मैंने फुफ्फुस कलर लिया। और कुछ यहाँ पे चॉकलेट्स वगैरह ले रखी हैं, देख सकते हैं आप, किटकैट वगैरह है और चोकोपाई वगैरह है, रेड फ्रेश रोज, टाटा रोज जिसे बोलते हैं वो ले लिए, और अच्छे से उनको नीचे से वॉश कर लिया था और पानी में ही डुबो के रखा था, वरना वो एकदम मुरझा से जाते हैं। तो उनसे अभी मैं केक के ऊपर इसको लगा दे रहा हूँ, केक को डेकोरेट कर दे रहा हूँ। आप चाहो तो, मैं तो यहाँ पे दस मैंने रोज़ लिए थे, आप कम भी यूज कर सकते हैं। आपका केक अगर छोटा हो, कस्टमर ने कस्टमर ने आपको जितने की डिमांड की हो उस हिसाब से आप कर सकते हैं। तो ऊपर हैप्पी बर्थडे वाला टॉपर लगा दिया, नीचे मैंने दो चोको पाई लगा दिए, एक खड़ा और एक बिठा करके। और जो मैंने चॉकलेट आपको दिखाई थी ना, वो आप उस सबसे मैं इसको डेकोरेट कर दूंगा। जहाँ जहाँ पे मेरे को अच्छा स्पेस मिलेगा, जहाँ पे अच्छा लुक आएगा लगाने के बाद, उसी तरह से आपको भी लगा लेना है दोस्तों। सिंपल सा है, जैसी भी आपके पास चॉकलेट है उससे आपको इसको सजाना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप किसी तरह भी उसको सजा सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो जो भी मेरे पास चॉकलेट थी वो मैंने इस पर लगा दी हैं। अब मैंने जो मैक्रोन बनाए हुए थे वो मैं इस पर ऊपर लगाऊंगा। एक तो मैंने जो टूथपिक में लगाया हुआ था उसको इस तरह से खड़ा कर दिया है, और एक को उस साइड में मैंने उस बिठा के लगा दिया, एक नीचे लगा दिया बिठा के, और एक को फ्लावर के बीच में लगा दिया है खड़ा करके। अभी मेरे पास कुछ गोल्डन बॉल्स हैं, उससे मैंने ऊपर छिड़क दिए हैं और कुछ को नीचे बेस पे लगा दिए हैं। तो फाइनली केक हमारा बनकर हो गया है तैयार। तो कैसी लगी ये रेसिपी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए हो सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दीजिएगा। दोस्तों ये कहने का मेरा फ़र्ज़ है, डेली बोल देता हूँ, पर आप लोग सीरियस नहीं लेते हैं, कोई बात नहीं। और जल्दी मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नमस्कार।